तीसरे वंडे मुकाबले के लिए गोसित की टीम इंडिया के कप्तान रोहित सर्मा ने खतरनाग पलेंग 11 देखे आस्ट्रलिया की टीम के कप्तान स्टिव स्मित के उड़े होस नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका एक बार फिर हमारे चैनल में पारत और ओस्ट्रलिया के बीच तीसरा वंडे मुकाबला चैनने के चेपक स्टेडियम में खेला जाना है इस मुकाबले के लिए टीम इंडिया के कप्तान रोहित सर्मा ने अपनी पलेंग 11 का एलान कर दिया है चांपर टीम इंडिया में कई बड़े बदलाव किये हैं तो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार आखिरी मुकाबले को जीतने के लिए रोहित ने कौन कौन से खलाडियो को मौका दिया है लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक अमार इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबालें और साथी आप भी चातें कि टीम इंडिया आखिरी मुकाबले को जीत कर सिरीच को अपने नाम करें तो इस व्योड़ो को लाइक जरूर कर दे तो चले दोस्तों जानते हैं कि अब तक भारती टीम का परफॉमेंस किस परकार कर रहा है तो दोस्तों अब तक दोनों मुकाबलों की बात करें तो टीम इंडिया के बलेबाचू ने काप भी निरास किया है क्योंकि दोनों मुकाबलों में भारती टीम के बलेबाचू के परफॉमेंस को देखा जाए तो बहुत ही खराब परफॉमेंस नजराता है क्योंकि जहां पहले मुकाबले में भारती टीम के सामने बड़ा लक्स यह नहीं था लेकिन फिर भी भारती टीम उस लक्स यह तक बड़ी मुस्किल से पहुँची थी जबकि दूसरे मुकाबले में तो कोई भी बलेबाज ऐसा नहीं रहा जिसे कह सकते हैं कि इन्हों ने सांदार परफॉमेंस किया जिसके चलते टीम इंड़ा को दूसरे मुकाबले में तो हार का साम नहीं करना पड़ा वहीं पर दोस्तों गेनबाजू की बात की जाए तो अब दूसरे मुकाबले में तो गेनबाजी ज़्यादा कास रही नहीं थी क्योंकि बलेबाजी इतनी खराब हुई थी कि गेनबाजू के लिए कुछ भी नहीं बचा था लेकिन याँ पर पहले वंडे मकाबले में भारती गेनबाजू की गेनबाजी अच्छी रही थी SME याँ पर तीसरा मकाबला अगर टीम इंड़ा को जीतना है तो भारती टीम के बल्ले बाजू को रंच जरूर बनाना होगा दूसरी तरफ दोस्तों ओस्टला की टीम की बात करें तो ओस्टला की टीम के बले बाजू के साथ साथ गिन बाजू का परफॉमेंस भी कमाल का रहा है बले बाजी बले पहला मुकाबला इनका अच्छा ना गया हो लेकिन दूसरे मुकाबले में दोनों ओपनर बले बाजी ने कमाल का परपॉमेंस किया था ऐसे में याँ पर ओस्टले की टीम बले बाजी में कोई बदलाव नहीं करना चाहेगी क्योंकि इनके पास यो बले बाजी हैं वो कमाल का परपॉमेंस कर रहे हैं वैसे देखा जाए तो इस टीम के लिए ओपनिंग जोडी के तोर पर मिचल मार्स और उनके साथ ट्रेविस हेड उतरेंगे तो नमबर तीन पर इस टीम की दरब से स्टिव समित खेलते वे नजराएंगे तो नमबर चार पर लाबुसेन उतरेंगे जबकि दोस्तों नमबर पाँच पर इस टीम की दरब से विकेट कीपर बले बाज एलेक्स केरी खेलते वे नजराएंगे तो नमबर 6 पर केमरून गरीन उतरेंगे जबकि दोस्तों नमबर 7 की बात करती याँ पर मारकुस टोइनिस उतरने वाले हैं तो नमबर 8 पर सीन एबट उतरेंगे नमबर 9 पर नेथन इलिस उतरने वाले हैं और मिचल स्टार के सामने पार्ती बलेबाज कुटने टेकते वे नजर आये हैं और कोई भी बलेबाज ऐसा नजर नहीं आये जो मिचल स्टार को अच्छी तरह से खेल पाया हो ऐसे में पार्ती टीम के लिए सबसे बड़ा खत्रा मिचल स्टार की बनने वाले हैं दूसरी तरफ अब हम बात करते हैं टीम इंडिया की तो दोस्तो पार्थी टीम की बले बले बाजी खराब हुई हो लेकिन बले बाजी में ज़्यादा बदलाओं की संभाव ना नहीं है ऐसे में दोस्तो पार्थी टीम की ओपनिंग जोड़ी के तोर पर रोहित सर्मा और सुबमन गिल पारी की सुरात करते वे नजर आएंगे पिछला मुकाबला तो दोनों का बहदी खराब गया था ऐसे में आपर इस मुकाबले में इन्हें अच्छा परफॉमेंस करना होगा इसके बाद दोस्तो नमबर तीन की हम बात करे तो यहां पर विराट कोली खेलते वे नजर आएंगे विराट कोली के परफॉमेंस की बात करे तो यह सिरीज अब तक उनके ले भी ज़्यादा खास नहीं रही है तो तीसरा मुकाबला इनके ले भी बहदी मैत्पून हो जाता है जबकि दोस्तो नमबर चार पर सूर्य कुमार यादो उतरेंगे जो की अब तक दो मुकाबलों में सिर्फ दो ही गेंदे खेल पाए हैं मिचल स्टार्क इनके उपर कहर बन कर टूट रहे हैं और सूर्य कुमार यादो को पीच पर टिकने का मोका नहीं मिल रहा है इसमें याँ पर इने अच्छा परफोमेंस करके दिखाना होगा तो वहीं पर नमबर पांच पर केल राहूल उतरेंगे केल राहूल की परफोमेंस की बात करें तो ठीक टाग परफोमेंस कह सकते हैं क्योंकि पहले मुकाबले में अच्छा परफोमेंस किया था तो वहीं पर नमबर 6 पर एक बार फिर हार्दिक पंडिया उतरेंगे तो नमबर 7 पर रविंदर जड़ेजा खेलते वे नजराएंगे वैसे तो इन दोनों का परफॉमेंस की बात करें तो रविंदर जड़ेजा का परफॉमेंस अच्छा रहा है वहीं पर नमबर आठ की बात करती यहां पर अक्सर पटेल उतरेंगे जिन्होंने पिछले मुकाबले में भी अपनी सांदार लाई दिकाई थी अगर इन्हें और उपर बलेबाजी का मौका मिले तो यह सांदार परपोर्मेंस कर सकते हैं वहीं पर दोस्तों अब हम बात करते हैं नमबर 9 की तो यहां पर कुलडी प्यादों को मौका मिलेगा जबकि नमबर 10 पर उमरान मली कहलते वे नजराएंगे वहीं पर नमबर 11 पर मोहमत सिराज को मौका मिलेगा तो दोस्तों क्या लगता है उनके साथ टेम इंडा मुकाफला चीत पाएगी हमें अपनी राई कमेंट में जरूर दें धन्यवाद